नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है।
दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आज की वीडियो में हम आपको भीगी हुई मूंगफली के फायदों के बारे में बता रहे हैं कि दोस्तों, भीगी हुई मूंगफली कितनी फायदेमंद होती है और यह सेहत का खजाना भी मानी जाती है। साथ ही यह वनस्पतिक स्रोतों का अच्छा और सस्ता कारगर उपाय माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, रोज सुबह सुबह मूंगफली खाने के कुछ ऐसे फायदे होते हैं जो खाने वाले को भी नहीं पता होते। जी हाँ दोस्तों, अनजाने में ही ठीक पर इंसान को कुछ ऐसे हेल्दी फायदे मिलने लगते हैं जिसकी वह कल्पना भी नहीं कर सकता। जी हाँ दोस्तों, एक अंडे की कीमत में जो मूंगफली आती है उसमें अंडे से ज्यादा कई गुना मूंगफली में प्रोटीन होता है। दूध और अंडे में इसके मुकाबले कम प्रोटीन होता है। यह आयरन, पोटेशियम, जिंक का एक अच्छा स्रोत है। जी हाँ दोस्तों, 15 से 20 मूंगफली के दाने खाने से 5 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, 426 कैलोरीज, 17 ग्राम प्रोटीन और 35 ग्राम वसा मिलती है। इसमें विटामिन ई, बी और विटामिन बी सिक्स भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप भी अपने आप को सेहतमंद और निरोगी बनाना चाहते हैं तो कम से कम लाल छिलके वाली 20 से 30 मूंगफली के दाने जरूर खाइए। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको इसके क्या क्या फायदे होते हैं वो भी इसके बारे में आपको बता देती हूँ। जी हाँ दोस्तों, मूंगफली के दानों को रात को भिगोकर खाने से पेट से जुड़ी बीमारियाँ खत्म हो जाती है। इससे नियमित सेवन करने से कब्ज जैसी समस्या नहीं होती, साथ ही गैस व एसिडिटी की समस्या से भी राहत मिलती है। मूंगफली भिगोकर खाने से आमाशय और फेफड़ों को मजबूती मिलती है। यह पाचन शक्ति को बढ़ाती है और भूखा ना लगने की समस्या को भी दूर करती है। मूंगफली में ओमेगा सिक्स फैट भी भरपूर मात्रा में मिलता है, जो स्वास्थ्य कोशिकाओं को अच्छे तत्व से जिम्मेदारी रखता है। इसलिए भीगी मूंगफली skin के लिए बेहद अच्छी होती है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप भी अपने आप को चमकाना चाहते हैं तो भीगी हुई मूंगफली खाना शुरू कर दीजिए। और आप यदि बॉडी को तंदुरुस्त, दुरुस्त और तंदुरुस्त रखना चाहते हैं तो आज से मूंगफली खाना शुरू कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, मूंगफली कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को नियमित करने में अहम भूमिका निभाती है। एक शोध से यह भी पता चला है कि सप्ताह में पाँच दिन मूंगफली खाने से कुछ दाने भिगोकर यदि आप खाएंगे तो दिल से जुड़ी सारी बीमारियां खत्म हो जाएंगी। इसे खाने से कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहता है। कोलेस्ट्रॉल की मात्रा में पाँच परसेंट की कमी आ जाती है। इसके अलावा कम घनत्व वाले लिपोप्रोटीन कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को सात पॉइंट चार फीसदी तक कम करते हैं। प्रोटीन, लाभदायक वसा, फाइबर, खनिज पदार्थ, विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए इसका सेवन करना skin उम्र भर जवां दिखती है। जी हाँ दोस्तों, इसमें कैल्शियम और विटामिन डी अधिक मात्रा में पाया जाता है, इसलिए इसे खाने से हड्डियां भी मजबूत रहती है। माना जाता है कि रोजाना थोड़ी मात्रा में मूंगफली खाने से महिलाओं और पुरुषों में हार्मोन्स का संतुलन भी बना रहता है और यह हार्मोन्स के लिए भी बहुत अच्छी स्रोत माना जाता है। तो जाना दोस्तों आपने मूंगफली के कितने ही फायदे हैं। आज से आप भी मूंगफली का सेवन करना शुरू कर दीजिए। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए और मेरे इस वीडियो को लाइक भी जरूर कीजिए, क्योंकि हम आपके लिए कुछ ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स लाते रहते हैं और हमें कुछ ऐसे वीडियोस बनाने की प्रेरणा भी बहुत ज़्यादा मिलती है।